इस वक्त का सबसे बड़ा मसला रिसर्चर्स के लिए डेटा विजुअलाइजेशन कर लेना नहीं है, बल्कि उस डेटा को इंटरप्रेट करना है। अगर मैं आपको बताऊं कि AI के यूज़ से आप इंटरप्रेट कर सकते हैं डेटा को, तो मन्ने बाबा तेरा कमाल है। चलें स्टार्ट करते हैं। ये आपके सामने स्क्रीन है। मेरे पास एक प्लॉट था जो मैंने पहले बनाया था, समथिंग लाइक फनल चार्ट। इस पर राइट क्लिक करके हम समराइज़ करते थे, ये डेटा हमारे पास आ जाता था। या हम ये वाला प्लॉट देखते हैं, समराइज़ करते थे तो हमारे पास इस तरीके से इसके एक नैरेटिव बिल्ड हो जाता था इस एक प्लॉट का। And this is how you can actually build your narrative about the plot. इसका दूसरा तरीका यह है कि आप किसी भी प्लॉट पे सिलेक्ट करें और यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम इन करता हूँ। यहाँ पे आने के बाद आप नैरेटिव पे क्लिक करें। नैरेटिव पे क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इस तरीके से एक विंडो ओपन हो जाती है। कस्टम पे क्लिक करेंगे एंड then ये आपको डेटा को समराइज करके दे देगा। मेरे से गलती ये हुई है कि मैंने प्लॉट पे क्लिक करके नैरेटिव पे क्लिक कर दिया। प्लॉट पे क्लिक किए बगैर आपने डैशबोर्ड का नैरेटिव जनरेट करना है। तो ये मेरे पास एक नैरेटिव इसका आ गया था कि the ideal in colour G made up 8.57 of the sum price. ये एक छोटा सा नैरेटिव है। You can also add और remove these kind of narratives और इसके अंदर आप अपनी भी रिपोर्ट का नैरेटिव ऐड कर सकते हैं ऑन बोर्ड। लेकिन एक और तरीका भी है। मैं यहाँ पे 15 नंबर रिपोर्ट बनाता हूँ और इसको मैं बोल देता हूँ AI Power BI या AI बोल देते हैं। अब इसके अंदर क्या होगा, जैसे मैं यहाँ पे ये क्वेश्चन आंसर वाला एक विजुअल लेके आता हूँ, दिस क्यू एंड ए, ये वाला, इस पे मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से ये प्रॉपर एक AI का आपके पास क्वेश्चन एंड आंसर की सजेशन वाला एक बॉट ऑन हो गया। सो मैं कोई भी यहाँ पे क्वेश्चन पूछूंगा, ये मुझे उसका आंसर देगा। And then based on that answer I can also click and feel के कौन सा आंसर कौन सा आंसर दे रहा है, अ, कौन सा क्वेश्चन कौन सा आंसर दे रहा है, और ये कंफर्म करने के लिए मैं डेटा में भी जा-, जाके देख सकता हूँ। तो मैं शो ऑल सजेशन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपने देखा है कि छोटे-छोटे क्वेश्चंस उन्होंने सजेस्ट किए हुए हैं बेस्ड ऑन द डेटा जो मेरे पास यहाँ पे मौजूद है, जो डायमंड का भी है और टिप्स का भी है। से फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ एवरेज टिप क्या है। So the average tip is 3.0, ठीक है। अब 3.0 मेरे पास ये एवरेज टिप है और अगर आप देखें तो एवरेज टिप के बा-, बजाय मैं अगर मैं यहाँ पे बोलूँ टोटल टिप, तो ये मेरे पास टोटल टिप आ जाएगी। मेरे पास टोटल टिप इतनी है, ठीक है। हालांकि मेरी यहाँ पे एक मिस्टेक हुई है बट इट डजेंट मैटर। आप देखें तो यहाँ पे टोटल टिप आ गई। तो मैं इस तरीके से कोई भी क्वेश्चन पूछूंगा और ये मुझे आंसर देना स्टार्ट कर देगा। एक डिस्क्लेमर ये भी है नीचे का, content created by AI may be inaccurate, तो ये डेटा इनएक्यूरेट भी हो सकता है। So you don't need to really confirm, you don't need to really rely on this kind of information. अगर मैं बोलूँ total tip based on each day, अगर मैं ये लिखूं तो ये मेरे पास इस तरीके से एक प्लॉट आ जाता है। तो ये ऑटोमेटिकली सब कुछ हो रहा है, मैं सिर्फ यहाँ पे क्वेश्चन लिख रहा हूँ और मेरे पास उसके आंसर्स आ रहे हैं। अगर मैं यहाँ पे लिखूं total tip based on each सेक्स, तो ये मेरे पास सेक्स का आ जाएगा, मेल और फीमेल का। और अगर मैं बोलूँ कि रिलेशनशिप बिटवीन, मैं यहाँ पे बोल देता हूँ total, total bill and tip, मैं ये लिखूंगा तो ये मेरे पास इस तरीके से, ये मेरे पास इस तरीके से डेटा आ जाएगा, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। आई नो कि ये AI से रिलेटेड है तो इस वजह से इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा मिस्टेक्स भी हैं अभी, we have to really clarify that. लेकिन अगर आप देखें tips with between total bill and tip between this and this and this, मुझे ये नहीं समझ आई, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ scatter plot between bill and tips. मैं जैसे ये बनाता हूँ and it should actually reflect total underscore bill है कॉलम का नाम, total underscore bill and tip. Showing result for this total bill, it doesn't make any sense. तो मुझे यहाँ पे क्वेश्चन पूछना है, मैं कहता हूँ जनाब, जनाब यहाँ पे, uh, how much total bill was paid by females, तो ये मेरे पास आ गया उसका आंसर, ठीक है। And this is how you can actually ask many other questions. तो ये AI बेस्ड आपको प्रॉपर इंटरप्रिटेशन करने, इंटरप्रेट करने में आपके डेटा को हेल्प आउट करेगा। अगर आपको इस तरह डेटा से खेलना पसंद है तो आप कोई भी बड़े से बड़ा डेटा यहाँ पे डेटाबेस के अंदर लोड करेंगे, जो मैंने पहले लेक्चर्स के अंदर बताया भी हुआ है, and then you can ask question based on this AI thing. और यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास टर्म्स भी ओपन हो जाएंगे कि किस तरीके से आप ये AI को यूज़ कर सकते हैं और इस पर रिलाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते। ये था जनाब AI का यूज़ किस तरीके से आप एक डेटा को इंटरप्रेट कर सकते हैं। और आप देखें कि हर टूल के अंदर AI इंटीग्रेट होती जा रही है। इसीलिए तो मैं आपको कहता हूँ कि आप codanics के चैनल पे जाके हमारा छः माह का AI और डेटा साइंस का कोर्स ज़रूर करें, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। See you in the next one.